नमस्कारम सद्गुरु। क्या आप तैंतीस की संख्या के बारे में विस्तार से बता सकते हैं? मुझे पता है कि ये हमारे जीवन में एक महत्वपूर्ण संख्या है। और अगले महीने, अगली पूर्णिमा को मैं तैंतीस साल का होने जा रहा हूँ। और मुझे पता है कि ईशा योगा केंद्र में तैंतीस से कम उम्र के लोगों के लिए एक विशेष साधना दी जा रही है। तो मैं ये जानना चाहता था कि इस उम्र को पार करने का मेरे आध्यात्मिक मार्ग में क्या महत्व है।
ओह, हमारे पास बुज़ुर्गों के लिए भी साधना है।
सुनकर अच्छा लगा।
वैसे यौगिक संस्कृति में हमारे जीवन के पहले साढ़े आठ सालों को बचपन माना जाता है, तो वो साल नहीं जोड़े जाते। हालाँकि बाल अवस्था बारह तक होती है, पर साढ़े आठ साल तक आप वाकई बच्चे होते हैं। आपको इसका अनुभव है। साढ़े आठ साल के बाद बस आपके माता पिता आपको बच्चा समझते थे, पर आप चोरी छुपे बहुत कुछ थे। हाँ, बड़े सोचते हैं कि आप बच्चे हैं, पर आप जानते हैं आप नहीं हैं, क्योंकि आपका बचपन कई तरीकों से साढ़े आठ पर खत्म होता है। तो अगर आप दो सौर चक्र लें, जो 24 साल से थोड़ा कम होता है, और उसमें साढ़े आठ साल जोड़ दें, तो ये बत्तीस और तीन चौथाई साल या कुछ ऐसा हो जाएगा। बत्तीस साल और सात महीने ऐसा कुछ। सटीक गणना हम कर सकते हैं, पर यह लगभग तैंतीस साल होता है। तो जब ये दो चक्र समाप्त होते हैं, बाल अवस्था को छोड़कर जब यह समाप्त होता है, तो एक संभावना होती है, तब आपका जीवन तीव्रता के एक अलग स्तर पर जा सकता है। अगर आपने खुद को सही तरीके से तैयार किया है, चाहे वो शिक्षा हो या कोई कौशल या योग या जीवन के भीतरी आयाम हो, अगर आपने इनमें से कोई भी तैयारी की है, तो इस समय चीजें आगे बढ़ सकती हैं या तब गिरावट शुरू हो सकती है। पश्चिमी समाजों में मिड लाइफ संकट की बात होती है। यह आमतौर पर 33-34 साल की उम्र में होता है। अचानक लोग समझ नहीं पाते कि खुद के साथ क्या करना है। जीवन अर्थहीन हो जाता है, या जो सफल हैं वो आगे बढ़ते हैं और अचानक सफलता या खुशहाली के विभिन्न स्तरों तक पहुँचते हैं।
यह सब हो सकता है,
Because
क्योंकि सिस्टम के भीतर एक चक्र पूरा हो गया है। या तो ऊंचाइयाँ मिलेंगी या दुर्घटना। तो 33 की उम्र से पहले की साधना एक तरह की होती है। यह तैयारी की साधना होती है, ताकि जब वो पल आए, तब वो इसे अपने जीवन में फ़ायदेमंद बना सकें। क्योंकि 32 से 33 साल की उम्र में कितनी सकारात्मक चीज़ें होती हैं,
this will largely determine the trajectory of one's life and impact in the entire life.
इससे काफ़ी प्रभाव पड़ेगा और जीवन की गति भी तय होगी। जीवन काफ़ी हद तक उन चीज़ों से तय होगा जो 33 में हुई थीं। अगर तब जीवन वाकई ऊँचा नहीं उठता तो शायद आप अच्छा करें, पर तब ऊंचाइयों को छूना थोड़ा मुश्किल होगा। ऐसा नहीं है कि आप उड़ नहीं पाएँगे, यह कहना गलत है, पर मुश्किल होगी। ज़्यादा ईंधन की ज़रूरत होगी। काफ़ी ज़्यादा ईंधन ज़रूरी होगा। पर अगर आपका जीवन, आपकी शारीरिक बनावट, आपकी ऊर्जा बनावट, आपकी भीतरी ज्यामिति, अगर आप इन्हें 33 की उम्र तक परिपक्वता के एक स्तर तक ले आए हैं तो जीवन काफ़ी आसानी से आगे बढ़ेगा, वरना ज़्यादा मेहनत लगेगी। तभी हमने 33 साल से कम उम्र के लिए साधना तय की है, ताकि वो तैयारी रखें, वो अपनी भीतरी ज्यामिति और ऊर्जा को व्यवस्थित रखें, वो खुद को ऐसे बचाकर रखें कि जब जीवन आगे बढ़ना चाहे, तब ऐसा करने के लिए ईंधन हो। देखिए, आप अपनी रफ्तार बढ़ाना चाहते हैं, पर टैंक खाली है तो मुश्किल होगी। चाहे कितनी भी संभावनाएँ हों, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आपका टैंक खाली है तो आप उड़ नहीं पाएँगे। बाकी सब बढ़िया हो सकता है। आप शिक्षित और ज्ञानी हो सकते हैं, फिर भी इस वजह से उड़ान आसान नहीं होगी। अगर आप 33 साल से आगे जा चुके हैं, कुछ लोग उदास दिख रहे हैं, सद्गुरु मैं 35 का हूँ, अब क्या करें? ठीक है, अगर आप पुरुष हैं तो 42 एक और समय है जब एक और उछाल होता है। 33 जितना नहीं, पर शक्तिशाली उछाल होता है जो आपकी मदद कर सकता है।
अगर आप एक महिला हैं तो यह आपके लिए छियालीस हो सकता है, पर शरीर को अच्छे से नहीं संभाला जाए तो छियालीस में संभावनाएँ कम, परेशानियाँ ज़्यादा होंगी, पर कई संभावनाएँ हैं।
Well,
छियालीस की आयु तक पहुँचने के बाद महिलाएँ स्त्री प्रकृति की उन सीमाओं से परे जा सकती हैं जो जीवन के कुछ पहलुओं में रुकावट बनती है।
she can of whatever with certain aspects
उन चीज़ों को बड़े पैमाने पर तोड़ा जा सकता है, क्योंकि उनकी ऊर्जा स्वाभाविक रूप से बदलती है।
breakthrough in a big way naturally.
मैं प्राकृतिक मदद की बात कर रहा हूँ, न कि ये कि व्यक्तिगत लोग क्या करेंगे।
I'm not may do.
लोग इन चीज़ों के बावजूद आगे बढ़ सकते हैं, वो अलग बात है, पर कुदरती रुझान ऐसा होता है।
It's different. It's moving.
तो इन दोनों से चूक जाने पर फिर साठ की उम्र में उम्मीद है।
When you hit in many your fundamental in the system you are not or not much of a in your head.
साठ की उम्र में कई तरह से सिस्टम का बुनियादी ढांचा बदल रहा होता है। तब आप पुरुष या महिला नहीं होते, अगर आप दिमाग में ऐसा ना माने तो। आप ऐसा सोचेंगे तो ऐसा होगा, वरना आपका शरीर ना तो बहुत ज़्यादा पुरुष का होगा, ना ही महिला का।
Be otherwise, you're man, not
ये एक नई संभावना होगी। कई लोग इस उम्र में खिल उठते हैं, पर तब तक लोग बीमार हो जाते हैं, उन्हें कई तरह की समस्याएँ होती हैं और वो अपने सिर पर कर्म ढो रहे होते हैं।
a whole at this time, but by then sick, their uh, problems and uh, they're karma on their head, by sixty bent and their
इसलिए साठ तक उनकी पीठ झुक सकती है और वो हार जाते हैं और वो सिर्फ़ डॉक्टरों के पास जाते हैं, न कि पवित्र स्थानों में, बल्कि डॉक्टरों और मनोचिकित्सकों वगैरह के पास।
medical spaces, you know, places, but to doctors. If you've gone there,
ऐसा हुआ तो साठ की बस भी छूट जाएगी, पर साठ एक ज़बरदस्त संभावना है।
but sixty, this is why in the culture, if you sixty, there to do.
तभी इस संस्कृति में अगर आपकी साठ वर्ष की आयु हो तो कई तरह की रस्में की जाती हैं।
If you're when you you get married once again, so possibility that
अगर कोई शादीशुदा है तो वो साठ में दोबारा शादी करता है, ताकि ये एक नई संभावना बन जाए, ताकि शादी कोई जल या बंधन न होकर एक संभावना बन जाए।
bondage, possibility of uh, of uh, you know, they get
यही विचार है। साठ साल जब लोग साठ के हो जाते हैं तो वो फिर से शादी करते हैं उसी व्यक्ति से।
person.
I'm… I'm… you have to specify this today
आज ये बताना पड़ता है, वरना इसे हमेशा से ऐसे ही समझा जाता था।
Today <laughs>
So you marry the
तो आप उसी व्यक्ति से शादी करते हैं क्योंकि जब आपने 20 या 25 या जिस भी उम्र में शादी की थी तब शरीर मजबूत था।
at sixty, your
60 की उम्र में शायद आपकी चेतना मजबूत हो, यानी नई संभावनाएँ हैं।
so whether
तो विवाहित लोग ऐसी चीजों से गुजरते हैं और दूसरे लोग दूसरी रस्मों से, और कई लोग योग साधना 60 की उम्र में ही शुरू करते हैं।
kinds of rituals and many people start their yogic sixty, but you must
पर इसके लिए आपको कम से कम अपने शरीर को ठीक रखना होगा।
shape and form.
अगर आप धरती माता जैसा बनना चाहते हैं या आप कई तरीकों से बीमार हो गए हैं तो वो संभावना उपलब्ध नहीं होगी। तो अगर आप 33 से नीचे हैं तो 33 का फ़ायदा लेना सबसे अच्छा है। 33 से पहले खुद को सक्रिय करें, अपनी ज्यामिति को ऐसे तैयार करें कि आप खुद अपने जीवन में कभी भी रुकावट ना बने। आप मुद्दा ना बने, यह आपको ज़रूर करना चाहिए। दुनिया में हज़ार मुद्दे हैं, पर आप मुद्दा नहीं हैं। ये हो जाए तो इन वर्षों की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, किसी भी समय उड़ान संभव है। सॉरी, क्या मुझे सारे नंबर बोलने चाहिए? नहीं, आप कभी भी उड़ान भर सकते हैं, पर तैयारी करने के लिए तैंतीस तक, बत्तीस साल और सात महीने की उम्र तक, लगभग इतना, अगर आपने काफ़ी काम किया है अपनी ज्यामिति, ऊर्जा की प्रक्रियाओं, विचारों और भावनाओं को फिर से व्यवस्थित करने के लिए ये चीज़ें सुलझ गई हैं तो जीवन खिल उठेगा। तो हमेशा संस्कृति के बच्चों को ऐसा बनाना चाहते हैं, सभी सोच रहे हैं, वो क्या करेंगे, वो क्या करेंगे, उन्हें नौकरी कहाँ मिलेगी, वो मैकिन्जी कैसे जाएँगे, वो कहीं और कैसे जाएँगे, वो उन जगहों पर नहीं, बल्कि बेहतर जगहों पर जाएँगे, क्योंकि जिस तरह से वो अपनी ऊर्जाओं को और ज्यामिति को व्यवस्थित कर रहे हैं, हमें उन्हें 18 या 20 की उम्र में छोड़ना पड़ता है। जैसे ही वो घर जाते हैं, अगर माता पिता उन्हें परेशान नहीं करते हैं, मुझे आशा है कि वो नहीं करेंगे, क्योंकि उनमें अपने बच्चों को संस्कृति में भर्ती करने की बुद्धि और साहस था, पर वो ज़्यादा चिंतित हो जाते हैं। तुम 20 के हो गए हो, तुम्हारे पास सर्टिफिकेट नहीं है, तुम क्या करोगे? मैंने हाल ही में कहा था कि पिछले 60-70 वर्षों में पहली बार आपके चेहरे पर एक सर्टिफिकेट होना ज़रूरी हो गया है और ये बेवकूफ़ सर्टिफिकेट दरवाजे खोल रहा है, वरना मानवता के इतिहास में कभी किसी सर्टिफिकेट ने द्वार नहीं खोले, बस लोगों की योग्यता ने ही द्वार खोले हैं। फिर से दुनिया वहीं जा रही है। कई बिजनेस या कंपनियाँ आपका सर्टिफिकेट नहीं मांग रही हैं, वो बस ये पूछ रही हैं कि आप क्या कर सकते हैं या आपने अब तक क्या किया है। और ऐसा ही होगा। अगर आप 33 की उम्र तक अपने सिस्टम में तालमेल लाने में काफ़ी समय लगाते हैं तो वो पल आने पर स्वाभाविक रूप से संभावनाएँ खुलती हैं और कई चीज़ें संभव होती हैं।
Till you're 33 years of age, and many things are possible.
पर खुद को बहुत जल्दी थकाना भी नहीं चाहिए, ये ज़रूरी है।
Yourself too, this is important. Right now, uh,
अभी खासकर अमेरिकी लोग आकर मुझसे कहते हैं, मेरा बेटा 11 साल का है, वो अभी से ही एक कंपनी का सीईओ है।
come and tell me, he's eleven years old, his company.
मैंने कहा, क्या? आप अपने बच्चे को बाज़ार में फेंक चुके हैं। दुर्भाग्य से बड़े होने पर आपको बाज़ार से थोड़ा जुड़ना ही पड़ता है, क्योंकि दुनिया पैसों का लेन देन बन रही है, पर वो ग्यारह साल का है। ग्यारह में सीईओ यानी शायद ये छह से चल रहा है। छह साल के बच्चे को आपने बाज़ार में जोड़ दिया, आप इससे बुरा कुछ नहीं कर सकते। आप ये बकवास करते हैं। प्लीज़ अपने बच्चों को अकेला छोड़ दें। उन्हें उनके शरीर, मन, बोध और उनकी ज्यामिति को विकसित करने दें। आपको समझना होगा कि यह बहुत ज़रूरी है। बाहरी दुनिया में कुछ महत्वपूर्ण तभी होता है जब आपकी बनावट में तालमेल हो और आपके अस्तित्व की ज्यामिति में टकराव ना हो। अगर ऐसा ना हो तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं, पर सिर्फ़ टकराव और परेशानी ही होगी। अगर बनावट में समता न हो, अगर आप किसी ऐसे यांत्रिक वस्तु या मशीन को देखें जिसकी बनावट में समता न हो तो उसमें बस टकराव होगा। आपको समझना चाहिए, बाहरी संसार, चाहे वो आकाशगंगा हो या सौर मंडल या ये शरीर, ये सभी मशीनें हैं। सब ज्यामिति से तय होता है। ज्यामिति में जितना तालमेल है, उतनी ही आसानी से मशीन काम करेगी, वरना टकराव होगा। जब टकराव होता है, तब जितनी तेज़ी होगी, उतनी परेशानी होगी। ऐसा हो रहा है। दुनिया में सफल लोग जो तेज़ी से जीवन जी रहे हैं, वो असफल लोगों की तुलना में बहुत ज़्यादा दुखी हैं। हालाँकि, अगर आप जीवन में असफल होते हैं तो आप बीच पर घूमकर मज़े ले सकते हैं, क्योंकि समय है। असफलता की यही खूबसूरती है, तब समय होता है। अरे ये कौन है? मुझे पता नहीं था कि ऐसे इतने लोग हैं। सफलता सफलता की समस्या यह है कि सफल होने पर समय ही नहीं होता तो आपको सुपर अलर्ट बनना होगा, तभी आप पूरी तरह जीवंत बनेंगे और हर पल जीवन का स्वाद जान पाएँगे, वरना आप एक ज़ॉम्बी बन जाएँगे। आपके सिर में कुछ चीज़ें चलती रहेंगी जो कि जीवन नहीं है।